तो डियर स्टूडेंट, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं Master Sahab और हमारा नाम है आयुष। तो स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में जिस टॉपिक को हम पढ़ने वाले हैं उसका नाम है उचित अर्थ, यानी कि वर्ड मीनिंग। class 10 संस्कृत का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, क्योंकि बोर्ड के एग्जाम में यह 3 नंबर का आने वाला है। तो आप में से बहुत स्टूडेंट ऐसे होंगे जो पहली बार ही इस टॉपिक का नाम सुन रहे होंगे। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इसको कहीं भी पढ़ाया नहीं जाता है, लेकिन बोर्ड के एग्जाम में ये 3 नंबर का आता है, एमसीक्यू फॉर्मेट में आता, आता है। और आज के इस छोटी सी वीडियो को आप देख लेते हैं तो 3 नंबर आपका कंफर्म हो जाएगा। तो पलथी मार के कॉपी पे निकाल लीजिए और वीडियो देखना स्टार्ट कर दीजिए। तो जो भी नए बच्चे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन दबा दीजिए और शामिल हो जाइए फूफा जी की क्लास में। तो चलिए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं अपना प्यारा सा छोटा सा नन्हा सा मुन्ना सा टॉपिक उचित अर्थ, यानी कि वर्ड मीनिंग का। अब चलिए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं अपना जो टॉपिक है उचित अर्थ को। अब देखिए उचित अर्थ होता क्या है, कैसा क्वेश्चन आता है, वो आपको सबसे पहले बता देते हैं, क्योंकि आप में से बहुत ऐसे स्टूडेंट होंगे हो सकता है जिनको टॉपिक ही ना पता हो। ठीक, तो टॉपिक जान लीजिए। जब आप बोर्ड का एग्जाम देने जाएंगे तो ये 18 नंबर क्वेश्चन यानी कि 18 नंबर जो क्वेश्चन रहेगा वह उचित अर्थ का क्वेश्चन रहेगा। टोटल 3 नंबर का पूछा जाएगा, 4 क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, कोई 3 आपको जो आए उसको आप बना सकते हैं। अब आपके मन में यह क्वेश्चन उठेगा कि सर उचित अर्थ होता क्या है, तो उचित अर्थ का मतलब होता है वर्ड मीनिंग। उचित अर्थ का मतलब क्या होता है? Word meaning. और वर्ड मीनिंग में भी कैसा वर्ड मीनिंग, तो संस्कृत का संस्कृत में वर्ड मीनिंग, संस्कृत का संस्कृत में वर्ड मीनिंग। अब देखिए कैसे इस टॉपिक में आप पूरे के पूरे नंबर लाएंगे वो आपको बताते हैं। सबसे पहले इसको बनाने के लिए स्टूडेंट आपको क्या काम करना होगा, तो ज्यादा चिंता नहीं करना है, एमसीक्यू पैटर्न है, थोड़ा सा स्मार्टनेस दिखाइएगा, ये क्वेश्चन आपका बन जाएगा। इस क्वेश्चन को बनाने का दो तरीका हो सकता है। अगर आप सेमुसी बुक का पढ़ाई बहुत अच्छे ढंग से किए होंगे तो ये क्वेश्चन फटाफट आपसे बनेगा ही बनेगा। जैसे, जैसे पहला क्वेश्चन देख लीजिए, तस्य भार्या बुद्धिमती पितृगृहम प्रति चलिता। आराम से सीखिए कैसे बनता है, क्योंकि 3 नंबर का टॉपिक है, आसान है, आसानी से 3 नंबर आ जाता है इसमें। तो जो अंडरलाइन किया रहेगा, ठीक है, उसी का आपको उचित अर्थ लिखना है, यानी correct meaning, suitable word English में पढ़ते हैं ना, यस सर, सेम वही है यहाँ पे, सूटेबल वर्ड लिखना है। तो अब आपको बताना है कि भार्या का मतलब क्या होता है। भ्राता होता है, भारा होता है, भगनी होता है या पत्नी होता है। ठीक है, तो सबसे पहले क्या कीजिए कि यह लाइन किस चैप्टर का है वो पता करने की कोशिश कीजिए। तो यहां पे लिखा हुआ है बुद्धिमती। अब बुद्धिमती लिखा हुआ है तो हम लोग समझ गए कि ये किस चैप्टर का है, तो बुद्धिर बलवती सदा चैप्टर का है, ठीक है। अब इसका मतलब समझने की कोशिश कीजिए। अब आप कहेंगे सर इसका हिंदी ही हमको समझ नहीं आता है, तो ये नहीं आता है हिंदी समझ, तो इसका मतलब है कि आप चैप्टर नहीं पढ़े, क्योंकि इसमें जितना भी शब्द लिखेगा वो एक एक शब्द आपके चैप्टर से उठाया जाएगा। तो आपने पढ़ा तस्य भार्या बुद्धिमती पितृगृहम प्रतिचलिता, तस्य यानी उसकी, भार्या यानी कि पत्नी, बुद्धिमती पितृगृहम प्रतिचलिता यानी उसकी पत्नी बुद्धिमती कहाँ चली, तो पिता के घर चली। तो मुंह से ही निकल रहा है कि भार्या का मतलब क्या होगा, पत्नी। तो ऑप्शन नंबर क पे हम लोग क्लिक कर देंगे, ठीक है। ये हो गया पहला तरीका। उसके बाद आप कहेंगे कि सर दूसरा तरीका क्या है, तो दूसरा क्या है कि आप जब एनसीईआरटी का बुक पढ़ते हैं तो इस प्रकार से शब्दार्थ दिया रहता है। देखिए इस प्रकार से आपको शब्दार्थ दिया रहता है, क्वेश्चन इसी में से उठा के पूछता है। अच्छा सर ये बात है, बिल्कुल। देखिए भार्या पूछा है, उसका संस्कृत में मतलब क्या दिया हुआ है, पत्नी दिया हुआ है। तो सर यहां भी पत्नी है, हिंदी में भी मतलब पत्नी ही होता है, ठीक है। चलिए जैसे उपेता है, इसका युक्ता होता है, हिंदी में युक्त होता है। जैसे कानाने हैं, संस्कृत में वने भी कह सकते हैं, हिंदी में जंगल में कहते हैं। तो ये ये पूछेगा, ये हो सकता है ये वाला दे दे, जो अभी हम काला से घेर रहे ये वाला दे दे और आपसे ये वाला पूछ ले, या ये वाला दे दे ये वाला पूछ ले, तो यही दोनों में से कुछ कुछ दे के आपसे पूछेगा। तो जब आप जब बुक का पढ़ाई कीजिएगा तो ये टॉपिक में पूरा नंबर लाना चाहते हैं तो आप इसको ध्यान में रखिएगा। तो आप कहेंगे सर टोटल तो बहुत चैप्टर पढ़ना है, तो सबका तो शब्दार्थ याद करना पॉसिबल नहीं है, तो मिनिमम चैप्टर वन और चैप्टर टू इसको तो बहुत अच्छे ढंग से कर जाइए, बहुत इंपॉर्टेंट है। दो नंबर आपका फिक्स हो जाएगा, क्योंकि दो क्वेश्चन इन्हीं दो चैप्टर से हर साल पूछता है, तो इस दो चैप्टर को अच्छे से कर जाइएगा। और उसके बाद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसका बहुत अच्छा होता है, वो उसी में से आ जाता है क्वेश्चन, हम टेलीग्राम पे दे देंगे, देख लीजिएगा। अब चलिए इसी टाइप से बनाना है। अब देखिए माँ ब्रूही दीनम वचा, तो ये चैप्टर नंबर बारह का है। आप इसी तरह एनसीईआरटी बुक खोलिए, उसमें देखिए ब्रूही का मतलब दिया होगा क्या, तो ब्रूही का मतलब होता है बोलना, यानी कि वद। उसी तरह है यहां पर चैप्टर नंबर फाइव का है, एतेन आरक्षिणा, ए सॉरी ये चैप्टर नंबर फाइव नहीं चैप्टर नंबर एट है। एतेन आरक्षिणा अध्वनि युदुकतम तद वर्णयामी, तो ये विचित्र साक्षी का है। आरक्षिणा, सर कैसे पता चला कि आपको विचित्र साक्षी का है ये, तो देखिए आरक्षिणा, आरक्षी वाला कहानी उसी में है, चोर पुलिस वाला, यस सर। तो अध्वनि का मतलब क्या होता है, तो आप लोग समझ लेंगे आवाज नहीं, अध्वनि का मतलब होता है मार्ग, रास्ता। तो ये हमने दिया। अब देख लीजिए यहाँ पे सतस्कटियानम धूमम और मुच्चिति का बताना है। तो सतस्कट अब दो तरीके से बता सकते हैं, जिनको एनसीईआरटी शब्दार्थ दिया होगा तुरंत याद होगा, वो तुरंत ऐसे देख लेंगे, एनसीईआरटी में दिया होगा, एक मिनट आपको बताते हैं। देखिए यहाँ पे मुच्चिति, मुच्चिति का मतलब क्या दिया हुआ है, तेजती। तो या तो याद कर लीजिए, ठीक, हल्का स्मार्टनेस लगा के कैसे बनाते हो आपको बता देते हैं। तो मुच्चिति का मतलब देखिए क्या दिया हुआ है, तेजती। तो देखिए ऑप्शन में कहाँ पे है तेजती, वहीं पे फटाक से आपको क्या करना है, तेजती मार देना है, ये हो गया। तो अगर सर याद नहीं रहे तो भी बन जाएगा। देखिए सतस्कटियानम, सतस्कटियानम का मतलब क्या होता है, सर नहीं पता है। अरे सतस्कटियानम का मतलब क्या होता है, सैक्रोमोटर। अच्छा सर सैक्रोमोटर का ये धुआं, मुचिति मतलब छोड़ती है यानी त्याग करती है, हाँ तो इस टाइप से बनाना है। मुचिति मतलब क्या हुआ, धूमम मुचति, धूमम का मतलब हुआ धुआं, तो धुआं को क्या किया जाएगा, खेला जाएगा, नहीं सर छोड़ा जाएगा। तो ये मुचति का मतलब होता है छोड़ा जाएगा। धावती का मतलब होता है दौड़ना, तो धुआं दौड़ता है, नो सर कट जाएगा। चलती का मतलब होता है चलना, धुआं चलता है, नो सर कट जाएगा। पीवती का मतलब होता है पीना, धुआं पीता है, नो सर ये कट जाएगा। तेजती का मतलब होता है त्याग करता है यानी छोड़ता है, तो ये सही होगा। तो इस टाइप से स्टूडेंट आपको तैयार रहना होगा इस टॉपिक के लिए। अब जैसे देखिए व्यंकरा व्याघ्रमारी तुर्नम धाविता, अब दो टेक्निक है, या तो आप ए, <laughs> या तो आप ऐसा शब्दार्थ में देखिएगा, ठीक है, बुक में देख लीजिए, हम तो कुछ का ही लगा दिए हैं, ऐसे आपके बुक में सारा दिया हुआ है। तो तुर्नम का मतलब होता है एकदम तेजी से, ठीक है, तो इसका हो जाएगा शीघ्रम, ठीक। आज जो जिनको याद नहीं होगा वो भी बना सकते हैं, एनसीईआरटी अगर ध्यान से पढ़े होंगे। व्यंकरा, व्यंकरा का मतलब क्या हुआ, भयंकर, व्याघ्र मारी यानी व्याघ मारने वाली, तुर्नम धाविता, तो बुद्धिमती कैसी दौड़ी, तो तेज दौड़ी, तो तेज का क्या होगा, शीघ्रम। मंदम मतलब होता है धीरे, ये नहीं होगा। वृथा मतलब बेकार में, सर कैसे पता चलता है इसका हिंदी वृथा का बेकार में, अव्यय में आपको पढ़ा है, ठीक, तो ये नहीं होगा। उसके बाद है नष्ट, नष्ट का मतलब क्या होता है, भाग जाना। नष्ट का मतलब नष्ट होना नहीं होता है, भाग जाना होता है। सर आपको कैसे पता चला, इस सब आपको चैप्टर में बता दिए हैं, इसीलिए बताया है कि इस तीन नंबर में वही बच्चा पूरा नंबर लाएगा जो चैप्टर को बहुत अच्छा ढंग से पढ़ा होगा। और इस बार नया पैटर्न पे पढ़ना है, प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में सारा चैप्टर नए से पढ़ा दिए हैं, तो देख लीजिएगा। देखिए नष्टा का मतलब क्या हुआ, मृतः या पाल्यतः, तो यहीं से क्लिक कर दिए, इसमें कुछ कॉन्सेप्ट नहीं है, बस यहाँ से आपको क्लिक करना है, ठीक, बस ये ध्यान में रखना है। अब देखिए वृषम का मतलब क्या होता है, तो भ्रीसम का मतलब होता है, भ्रीसम का मतलब अब आप देखिएगा अपने शब्दार्थ में, भ्रीसम का मतलब होता है बहु अधिकम, यानी बहुत ज्यादा, अत्याधिक, कभी-कभी ऑप्शन देगा तो ये सही हो जाएगा। याद भी नहीं रहेगा तो भी बना दीजिएगा। सुरभि वचनम श्रुत्वा, यानी सुरभि के वचन को सुनकर, चैप्टर नंबर फाइव याद कीजिए, जननी, आ, ये हाँ जननी तुल्यवत्सला, सुरभि वचनम यानी सुरभि के वचन को, श्रुत्वा मतलब सुनकर, वृषम, वृषम मतलब बहुत अत्याधिक, बहुत ज्यादा, दिल किनका पिघला, तो इंद्र भगवान का पिघला है, तो भृशम मतलब क्या हुआ, बहुत ज्यादा। देखिए किम कुपिता एवं भन्नति उत्प्रकृति स्था, तो भन्नति का बताना है। तो आप बुक में देखिएगा तो भन्नति का मतलब क्या होता है, तो कथयति होता है। भन्नति का मतलब होता है कहना, भन्नति का मतलब क्या होता है, कहना होता है। तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा। लेकिन अगर जिनको याद नहीं होगा वो भी बना सकते हैं। सर कैसे, तो आपको याद होगा, पहले ये पता कीजिए कि किस चैप्टर का है। तो आप देखेंगे कि सर किम कुपिता एवं भन्नति सर चैप्टर नंबर फोर का है, शिशुलालनम का है। विदूषक नहीं पूछता है लव कुश से कि किम कुपिता, क्या वो ऐसा, किम कुपिता, कुपिता का मतलब क्रोध में, क्या वो ऐसा क्रोध में कहती है कि या उनकी स्वभाव है, तो भन्नति का मतलब कहती है, तो ये देंगे। अब देखिए कुछ लोग अगर मान लीजिए गरजती मार देंगे तो ये तो गलत हो जाएगा। चैप्टर नंबर फोर में कहीं भी गरजने का बात आया है? नहीं। गरजने का बात कहाँ आया है? चैप्टर नंबर सेवन सौहार्दम प्रकृति शोभा में आया है। यस सर, तो इसलिए बोले चैप्टर खास होके पढ़िए, वो इंग्लिश की तरह पाँच मिनट में समरी वाला काम नहीं कीजिए, पूरा अच्छे ढंग से पढ़िए। अब बताइए ताड़यति, हंसती, कहीं भी हंसने का काम, ताड़ने का काम, ये सब ये शिशुलालनम में हुआ है? नहीं सर। ठीक है, ताड़यति या हंसती का काम हुआ है? नो सर, तो ये नहीं होगा, कहने का काम हुआ तो कथयति। ये देखिए कांतरे का मतलब क्या होता है, तो कांतरे का मतलब होता है वन, वने, तो यहां पर इससे हम सही कर देंगे, क्या हो जाएगा, वने हो जाएगा। लेकिन लेकिन जो नहीं जिनको याद रहेगा वो भी बना देंगे। सर कैसे बना के दिखा दीजिए, तो दोनों टेक्निक बता रहे हैं, स्मार्टनेस वाला भी और ये रटंत वाला भी। तो रटंत का मतलब ये नहीं कि रटना है, एग्जाम से एक दो दिन पहले इसको क्या कीजिएगा, याद कर जाइएगा। मिनिमम चैप्टर वन टू इसका तो याद कर जाइए, उसके बाद टेलीग्राम पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे देंगे, उसका प्रैक्टिस कर जाइएगा। छांट लेते हैं कौन कौन इंपॉर्टेंट है आपको दे देते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा आज जितना वीडियो में क्वेश्चन कराए हैं ना, दो क्वेश्चन तो उसमें भी, इसमें से भी एकदम एक दो तो रहेगा ही रहेगा, इसलिए इसको भी ध्यान से देख लीजिए, सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाए हुए हैं। अब देखिए ये तो आप शब्दार्थ याद करके बना लिए, अब जिनको नहीं याद होगा तो सबसे पहले पता कीजिए चैप्टर का है, चैप्टर किसका है, एकांते। एकांते का मतलब होता है किसी एक कोने में। कांतरे क्षणमपि में सयात संचरणम, सूची पाठ्यवर्णम में कभी नहीं कहे हुए हैं कि एकांते कांतरे क्षणमपि में सयात संचरणम, मेरा किसी एकांत वन में क्या हो जाए, तो एक सर थोड़ा देर के लिए आराम हो जाए। वन में कभी जाना चाहते थे, सूची पाठ्यवर्णम में कभी कहाँ जाना चाहते थे, वन में, तो कांतरे का मतलब क्या होगा, वन में। ठीक है, स, अब, अब सर संचरणम का मतलब क्या होता है, घूमना वगैरह, ठीक, वहां पे रहना वगैरह। तो कभी नगर में रहना चाहते थे, अगर नगर हम मानेंगे नहीं सर, नगर से तो भागना चाहते थे। किसान के घर रहना चाहते थे, नो सर। कृषिकस्य गृह का मतलब क्या हुआ, किसान का घर, तो किसान के घर में रहना चाहते थे, नो सर। गांव में रहना चाहते थे, कभी गांव में भी नहीं रहना चाहते थे।
जंगल में रहना चाहते थे, मतलब कि गांव की सीमा पे जो जंगल रहता है उसमें, जो छोटा भीम में ढोलकपुर इंड होता है, जंगल शुरू हो जाता है प-, पहलवानपुर जाने के लिए, वही, वही वाला में कभी रहना चाहते थे। वन ही इसका सही आंसर हो गया। तो इस टाइप से आपको तैयार रहना होगा इस क्वेश्चन के लिए। अब देखिए, ये देखिए नौ मलिका रसालम मिलिता, ये पहला चैप्टर का है। नौ मलिका रसालम मिलिता, नौ मलिका यानी नए नए आम के पल्लो, पेड़ पे जो पल्लो आता रहता है उसके बारे में कवि बोलते हैं। तो ब्रि-, अ, रसालम का मतलब क्या हुआ? आम्रम हुआ। राजपुत्र से भार्या पुत्र देवपता पितृगृहम प्रति चलिता, यानी उसकी भार्या, तो भार्या का मतलब क्या हुआ? पत्नी। ये सर पत्नी इस टाइप से हम लोग लिखते हैं सर, ये जो है इस सर पत्नी जो है हम लोग इस टाइप से लिखते हैं पत्नी, लेकिन सर ये इस टाइप से क्यों दे दिया हुआ है? तो इस टाइप से ये इसलिए दे दिया हुआ कि आज कंप्यूटर में आप इस टाइप से टाइप करेंगे ना तो ऑटोमेटिक इस टाइप से हो जाता है, तो ये ध्यान में रखना है, ठीक है। हो सकता है पत्नी आपको इस टाइप से भी लिखे, तो ये सब का जो है ध्यान रखिएगा आप लोग। जबेन, जबेन, जबेन का मतलब क्या होता है? जबेन का मतलब होता है तीव्र गत्या। सर ये किस चैप्टर का है? देखिए वृषह, वृषह, वृषह मतलब हुआ बैल, चैप्टर नंबर फाइव का है। चैप्टर नंबर किसका है? फाइव का है। वृषह जबेन गंतुम अशक्त आसित, यानी वृषह, वृषह मतलब बैल, तेजी से दौड़ने में क्या था? असमर्थ था। करी च सिंह से बलम न जानती, ये, ये याद कीजिए श्लोक का है, गुनी गुणम। अच्छा सर वो करी च सिंह से बलम जानाती, यानी करी, करी च सिंह से बलम जानाती, यानी करी च सिंह से बलम जानाती। करी का मतलब बताइए क्या होगा? करी का मतलब क्या होगा? करी का मतलब होगा गज, गज मतलब हाथी, हाथी किसके बल को जानता है? सिंह के बल को जानता है। अब देखिए, अब यहीं पे स्मार्टनेस क्या था, अगर मान लीजिए कोई बच्चा यहाँ पे सिंह मार देता तो ये तो गलत हो जाता। क्यों? क्योंकि सिंह और शेर, शेर और शेर बल को जानता है, ये तो लाइनें उल्टा हो जाता। जरा सोचिए कि कोई अगर ख ऑप्शन सोच रहे हैं तो हम ख ही को मानते हैं सही है थोड़ा देर के लिए। तो देखिए ना, सिंह और च सिंह से, च का मतलब संस्कृत में क्या होता है? और होता है, तो शेर और शेर बल जानता है। ये कहीं श्लोक में आपको पढ़ा है? नो सर, तो ये होगा नो सर। करह, करह मतलब कोनो जानवर ही नहीं होता है, तो करी च सिंह से, करी का मतलब हुआ जानवर, इसलिए ये जो है गजा जो है सही है। उसके बाद मां निज गले बधवा चल सतवरम, देखिए ध्यान से, मां निज गले बधवा चल सतवरम, मां निज गले बधवा, चैप्टर नंबर टू, बुद्धि बलवती, सियार गला में बांध वाला जो कहानी। अच्छा सर, हाँ सर, हाँ सर, हाँ सर, याद आ गया। सत्वरम मतलब मंदम धीरे नहीं तो तेजी से भाग गया तो शीघ्रम, ठीक। तो ये स्टूडेंट टेक्निक है, ये तीन नंबर लेने का। तो इसमें क्या है, आज जितना क्वेश्चन कराए हैं दस पंद्रह क्वेश्चन तो कराएंगे ही होंगे, नहीं बारह क्वेश्चन कराएं, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दो तो इसमें से आ भी स-, आ, दो, हाँ दो आ सकता है, क्योंकि यही क्वेश्चन जो है इधर उधर शब्द करके पूछेगा। लेकिन ध्यान रहे, जो टेलीग्राम पे पीडीएफ दे देंगे उसको बना लीजिएगा। और एग्जाम से पहले इसको रटने की जरूरत नहीं है, एक बार सबका इसे मीनिंग पढ़ लीजिएगा, ठीक है, ऐसे पढ़ लीजिएगा। जनग्रसनम तो जनभक्ष्यम, धूमम तो अग्निवाह, शतस्कटियानम तो शक्तियानम शतम, वितरंती तो ददती, इस टाइप से पढ़ लीजिएगा। तो इससे क्या होगा कि जब वहां पे आप जाएंगे एग्जाम में तो आपको बहुत टेक्निक है बनाने का। जैसे आप देखेंगे कि जैसे ये भार्या है तो इसका ध्यान में आ जाएगा ऑटोमेटिक कि हाँ पत्नी होगा, ठीक है। अगर मान लीजिए यहाँ पे वध लिखा हो तो समझ यार इतने चैप्टर नंबर ट्वेल्व में पढ़े थे, इतने चैप्टर टू है तो ये होगा ही नहीं, इस टाइप से, ठीक। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट था, तीन नंबर का टॉपिक है, सोच सकते हैं कि कितना जरूरी है, ठीक है। तो इस टाइप से स्टूडेंट इसमें आपको बनाना है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल, प्रणाम, धन्यवाद। वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, बाबू सोना के साथ भी शेयर कीजिएगा। और संस्कृत का ईच एंड एवरी टॉपिक आपको जीरो लेवल से पढ़ा दिए हैं, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और संस्कृत अभी तक कुछ भी कंप्लीट नहीं है तो कंप्लीट करना स्टार्ट कर दीजिए। अगर कोई दिक्कत है, नहीं समझ में आ रहा है कैसे करें, ठीक है, तो आप जो है प्रो बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें हम बहुत अच्छे ढंग से आपका संस्कृत का कोर्स बहुत ही कम दिनों में आपका करा देंगे, एकदम लेस टाइम में इतना अच्छा से करा देंगे कि पूरा का पूरा आपका मार्क्स आ जाएगा। तो कैसे ज्वाइन करना है आप व्हाट्सएप पे भी पूछ सकते हैं, ठीक, और या वीडियो का लिंक एक डिटेल बना देंगे, बना दिए उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। किसी बच्चे का ये हो कि सर आप इसका हिंदी मतलब नहीं बताएं, इसका हिंदी मतलब ही समझ में नहीं आ रहा है। आप में से हो सकते हैं कुछ कहेंगे सर इसका हिंदी मतलब क्या है, सर ये दीनम वचक का मतलब क्या है, सर ये आ, सर ये भयंकरा व्याघ्रमारी का मतलब क्या है। तो इस सारा का सारा आपके चैप्टर का शब्द है और इस सब जब चैप्टर पढ़ाए हैं तो पढ़ा दिए, इसीलिए बोले थे इस बार चैप्टर डिटेल में पढ़िएगा और नया वीडियो से पढ़िएगा। तो नया वीडियो का प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में पूरा सेमुसी पढ़ जाइए। इस बार सेमुसी को आप सोचेंगे एक दो दिन में आए ओवरव्यू करके चले गए तो फिर सारा का सारा नंबर कट जाएगा। देखिए ये तीन नंबर का था, कितना इंपॉर्टेंट था, तो ध्यान रखिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, जय हिंद।